इस वीडियो को देखने के बाद आप डिलीवरी के बाद खिलाए जाने वाले हेल्दी गोंद या dink laddu ओं को बिल्कुल आसानी से घर पर बना लेंगे। गोंद के अलावा इसमें बहुत सारे dry fruits और हर्ब्स हैं जो माँ और बच्चे दोनों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है।
ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम multigrain atta लिया है। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पाँच से सात मिनट भूनेंगे या जब तक इसमें से हल्की हल्की खुशबू नहीं आ जाती और इसका रंग हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। तब आटे से हल्की हल्की खुशबू आ रही है और आटे का रंग भी हल्का सा चेंज हो गया है। अब इसमें 10 ग्राम सौंठ का पाउडर 10 ग्राम खसखस और 5 ग्राम हल्दी पाउडर डालकर दो मिनट और भूनेंगे और फ्लेम को बंद करने के बाद भी एक से दो मिनट चलाते रहेंगे। आटे की हीट में खसखस, सौंठ और हल्दी पाउडर भी हल्के से भुन जाएँगे। अब इसे साइड में रख देंगे। अब कढ़ाई में पिछहत्तर एमएल या चार बड़े चम्मच जितना घी गरम करेंगे। घी से हल्का हल्का धुआँ निकलना शुरू हो जाए तब तक घी गरम करना है, ज़्यादा तेज़ गरम नहीं होना चाहिए। ये मैंने 50 ग्राम गोंद ली है और इस तरह से छोटी गोंद ही लें। थोड़ा थोड़ा गोंद डालकर दो से तीन बार में गोंद को फ्राई कर लेंगे। घी सही गर्म होगा तो गोंद अच्छे से फ्राई होकर फूलेगी और अंदर से कच्ची नहीं रहेगी और जलेगी भी नहीं। डिलीवरी के बाद गोंद खाने के बहुत से फ़ायदे हैं। गोंद तुरंत फ्राई हो जाती है, एक बार में बहुत सारे गोंद नहीं डालना है। गोंद को फटाफट निकालें या निकालते वक्त फ्लेम को बंद कर दें, ऐसे ही सारी गोंद फ्राई कर लेंगे।
अब कढ़ाई में मैं एक बड़ा चम्मच घी और ऐड कर रही हूँ। ये मैंने 25 ग्राम kamarkas लिया है, इसे आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। kamarkas मसल्स को रीबिल्ड करने और मजबूत बनाने का काम करती है, जिससे डिलीवरी के बाद भी शरीर फिट रहे और बॉडी को शेप में लाया जा सके। और इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। kamarkas भी गोंद ही होती है, इसे भी दो बार में फ्राई कर लेंगे। ये गर्म घी में तुरंत फ्राई हो जाती है। जैसे ये फूल जाए तुरंत फ्लेम को बंद कर देंगे और बाहर निकाल लेंगे। अगर ये ज़्यादा फ्राई हो गई तो इसका टेस्ट कड़वा हो जाता है।
दबाने पर ये पूरी तरह से चूरा हो रही है, मतलब ये अच्छे से फ्राई हो गई है।
तो गोंद और kamarkas को मैंने फ्राई कर लिया है। अब ये मैंने 25 ग्राम नारियल और 50 ग्राम सूखे खजूर लिए हैं, इसे बचे हुए घी में डाल देंगे। और ये काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट सभी को मैंने 15-15 ग्राम लिया है, इसे भी साथ में डालकर लो फ्लेम पर हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्की सी खुशबू आने लगे और कलर हल्का सा चेंज होना शुरू हो जाए तब तक ही फ्राई करना है। dry fruits का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब इसमें 20 ग्राम मेथी दाना और 10 ग्राम अजवाइन डालकर सिर्फ एक मिनट और भूनेंगे। फ्लेम को बंद करने के बाद भी इसे एक से दो मिनट चलाते रहें।
तो सभी चीज़ें हल्की हल्की फ्राई हो गई हैं। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे।
अब कढ़ाई में बिल्कुल हल्का सा घी लगा हुआ है, इसी में ही 10 ग्राम makhane डालकर लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट भून लेंगे, जिससे makhane अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे और कढ़ाई का पूरा घी भी यूज़ हो जाएगा।
तो makhane भी भुन गए हैं, इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो gond, kamarkas और सारे dry fruits fry हो गए हैं। अब dry fruits को थोड़ा ठंडा होने देंगे।
dry fruits ठंडे हो गए हैं। अब सबसे पहले dry fruits को मिक्सर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अब भुने हुए आटे को एक साइड करके इसी बर्तन में पिसे हुए dry fruits डाल देंगे। थोड़ा सा dry fruits का पाउडर मैंने मिक्सर में ही छोड़ दिया है। अब इसी में gond और kamarkas डालकर पीस लेंगे।
gond और kamarkas को भी पीस लिया है। अब इसे भी dry fruits के साथ डाल देंगे।
अब जो भी प्लेट में और मिक्सर में थोड़ा थोड़ा घी लगा हुआ है, उसमें थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और पूरा घी पोंछ कर ले लेंगे। सूखा आटा डालने से घी पूरा यूज़ हो जाएगा और वेस्ट नहीं होगा। तो देखिए प्लेट का घी पूरा साफ़ हो गया है। इस तरह से थोड़ा सा आटा मिक्सर में डालकर भी मिक्सर का घी पूरा ले लें।
अब इसमें 25 ग्राम किशमिश डालेंगे और सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
तो सभी चीज़ों को मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और यहाँ मैंने 200 ग्राम ऑर्गेनिक गुड़ का पाउडर लिया है, लेकिन इस पाउडर में थोड़े थोड़े दाने हैं तो इसे मिक्सर में डालकर एक बार ग्राइंड कर लेंगे ताकि इसका अच्छा सा पाउडर बन जाए। तो ये गुड़ का अच्छा बारीक पाउडर बन गया है। अब इसे भी सब चीज़ों के साथ मिला देंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अगर आप लड्डुओं में घी का इस्तेमाल कम करना चाहते हैं तो इस मसाले को लो फ्लेम पर पाँच मिनट रखकर लगातार चलाते रहें, बिल्कुल भी ना छोड़ें, जिससे थोड़ा गर्म होने से इसमें जो गुड़ मिला है वो हल्का सा मेल्ट होकर स्टिकी हो जाएगा तो लड्डुओं में घी कम लगेगा। नहीं तो आप डायरेक्टली भी घी को अच्छा गर्म करके मिला सकते हैं, इससे घी थोड़ा सा ज़्यादा लग जाएगा। तो यहाँ पर मैं मसाले को पाँच मिनट लो फ्लेम पर रखकर हल्का सा गर्म कर रही हूँ। पाँच मिनट हो गए हैं और ये मसाला हल्का सा गर्म हो गया है और थोड़ा मॉइस्ट भी हो गया है। ये एक तिहाई कप यानी पचहत्तर एमएल घी है, जिसे मैंने थोड़ा गर्म कर लिया है। लड्डू को बांधने के लिए आपको थोड़ा गर्म घी ही लेना है, ठंडा घी इसमें बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा घी मिलाते जाएँगे और सबको अच्छी तरह से मिक्स करते जाएँगे। पूरे लड्डुओं को बनाने में आपको 200 ml तक घी लग जाएगा। तो अभी ये काफ़ी गर्म है, इसलिए मैं इसे चम्मच से मिला रही हूँ। थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे हाथ से मिलाएँगे। अब इसे बाँध कर देखेंगे कि लड्डू बन रहा है या नहीं। तो थोड़ी सी इसमें ड्राइनेस है तो लगभग 40 से 50 ml घी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ। तो अब बिल्कुल अच्छी तरीके से इसका लड्डू बन रहा है और मसाला भी थोड़ा ठंडा हो गया है। अब जितने बड़े लड्डू आप बनाना चाहते हैं, उस हिसाब से मसाला लेकर लड्डुओं को बाँध लें और लड्डुओं को फटाफट बनाएँ, मसाले को ज़्यादा ठंडा होने ना दें। इस तरह से सारे लड्डुओं को बना लेंगे। तो सारे लड्डुओं को मैंने बना लिया है। टोटल ये बाईस लड्डू बनकर तैयार हुए हैं और ग्राम में ये साढ़े आठ सौ ग्राम है।
तो एक बार इस तरह से आप भी ये gond ke laddu बनाकर ज़रूर देखें और अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में शेयर करें।